Hello ji, good morning and welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? और आप सभी का मेरे ब्लॉग में स्वागत है। आज तारीख है फर्स्ट अक्टूबर और दिन कैसे निकल रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है। तो आज है एक तारीख, एक अक्टूबर है और मेरा जो ब्लॉग है वो हो रहा है पौने मतलब पौने ग्यारह कह रही हूँ, साढ़े ग्यारह बजे से शुरू। तो अभी मेरे घर का कुछ भी काम नहीं हुआ है, जैसे कि आज संडे है तो फिर थोड़ा सा लेट उठी हूँ, जिसकी वजह से आज जो है ना मेरे सारे काम लेट भी होंगे और मैं बहुत आराम आराम से भी कर रही हूँ क्योंकि थोड़ी सी मुझे घर की सफाई भी करनी है। और आज मैं बना रही हूँ राजमा चावल। तो आ, गोलू के लिए जो है ना मैंने दलिया बना चुकी हूँ और मैंने उसको ब्रेकफास्ट यहाँ तक कि थोड़ा सा मैंने दलिया भी खिला दिया है क्योंकि उसने दूध सुबह बहुत कम पिया था, इसलिए तो मैंने उसको दलिया खिला दिया है। वो दलिया पीकर मतलब खाकर वो आराम से अपना खेल रहा है। और मैं थोड़ा सा किचन का जो सेट जो है ना मैं थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना ये वाला मैट मैं बिछा रही थी, काफ़ी अच्छा लग रहा था मुझे। और ये डाइनिंग टेबल के ऊपर था पहले, तो मैंने सोचा कि चलो वहाँ पर काफ़ी टाइम से मैंने इसको रखा हुआ था, अब मैंने सोचा कि चलो इसको ओवन के ऊपर और फ्रिज के जो है ना मेरे पहले पहले मैं सोच रही थी कि फ्रिज के कवर ले लेती हूँ अंदर जो मैट बिछाते हैं, बट फिर मुझे याद आया कि मेरे पास ये भी रखा हुआ है, क्यों ना मैं इसी को रख देती हूँ। साथ ही हाथ में जो है ना मैं फ्रिज को भी साफ़ कर रही हूँ। तो ये छोटी छोटी सफाई जो है ना वो भी मैं स्टार्ट कर दी है करनी। और आपको मालूम ही है कि त्यौहार जो है ना वो बिल्कुल मतलब बिल्कुल क्या आ ही गए हैं। तो आप सबके घर में सफाइयाँ चल रही हैं या नहीं चल रही है मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मुझे इन सब चीज़ों से ना मुझे बहुत खुशी मिलती है, अपना घर को साफ़ रखना, घर को आ, और सफाइयाँ मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपको लगता होगा कि हर वक्त यही करती रहती हूँ, तो एक्चुअली बस मुझे अच्छा लगता है ये सब चीज़ें करना, इस वजह से मैं ये करती हूँ। अच्छा, कपड़े भी वॉश हो चुके हैं। पहली बार के जो कपड़े थे वो मैंने डाले थे, वो सारे सूख चुके हैं, बट अभी मैंने सोचा कि चलो थोड़े से और मैं कर लेती हूँ। जो जो सूख चुके हैं उनको मैंने उतार लिया है। और धूप इतनी ज़्यादा हो रही थी कि क्या ही बताऊँ। और वैसे खैर इतनी ज़्यादा अब तो गर्मी भी नहीं लगती है। मैं सोचिए कि धूप देखिए कितनी तेज़ हो रखी है, बट गर्मी बिल्कुल भी नहीं है। पंखे की हवा में भी हमें आप काफ़ी अच्छी नींद आ रही है, यहाँ तक कि हमें ठंडा सा भी महसूस होता है रात के टाइम, तो ओढ़ के सोते हैं। तो इस वजह से जो है ना हम एसी भी नहीं चला रहे हैं। और जब लगता है कि हाँ ज़्यादा गर्मी है तब लगता है कि मेरे दोनों बच्चे नहीं सो रहे हैं, तो तब मुझे एसी चलाना पड़ता है, नहीं तो मैंने दोनों बच्चों को कोई मैंने एसी की आदत डाली ही नहीं है। क्योंकि कभी क्या होता है कि हम किसी के घर जाए और वहाँ वो चीज़ ना मिले तो अच्छा नहीं लगता है। इसलिए मैंने खुद में भी और ना और मेरे दोनों बच्चों में भी मैंने एसी की आदत नहीं डाली। अच्छा, अभी जो कपड़े हैं वो जो सूख चुके हैं वो मैंने उतार लिए हैं। युवान सो चुका है और अभी जो है ना मेरा घर का अभी काम हुआ नहीं है क्योंकि मैं इसको सुलाने के लिए चली गई थी।
आरना को भूख लग रही थी तो मैंने इसको राजमा चावल दे दिए हैं और मैं अभी काम करूँगी। मैंने चला लिए हैं पुराने गाने जो कि मुझे बहुत पसंद है। युवान सो गया है तो धीरे धीरे ही चल रहा है बस, और मैं अपने सारे काम जो है ना ख़त्म करूँगी। आज मैंने बेडशीट यहाँ की चेंज कर रही हूँ और वॉश करने के लिए मैंने डाल ही दी थी, सुखा कर आ गई हूँ तो थोड़ा सा बस। और यहाँ का ये जो सोफ़ा कम बेड है ना, इसके पीछे वैसे मैं हर महीने जो है ना मैं साफ़ करती हूँ, मतलब इन सारी चीज़ों को हटा हटा के, बट एक बेड है जो कि मैं साफ़ बिल्कुल भी नहीं कर पाती हूँ। बेड इतना ज़्यादा हैवी होता है तो उसको सरकाना और पहले उसको सामान को बेड के अंदर से निकालो फिर उसको सरकाओ तो बहुत टाइम हो जाता है। तो बस एक बेड है जिसको मैं हटाकर सफाई नहीं कर पाती, बाकी जो सारी चीज़ें हैं मैं महीने में एक बार हटा हटा के जो है ना सफाई करती हूँ। आपके साथ ये भी शेयर करूँगी क्योंकि ये भी इसका नंबर आया नहीं है, तो बस ये छोटी छोटी जो सफाइयाँ हैं वो ख़त्म सी होती जा रही है मेरी। बस एक बस ये हटा हटा कर थोड़ा सा साफ़ करना है, मंदिर क्लीन करना है, तो अभी ये सब चलेगा। अच्छा अभी बस मेरा, और आज जो है ना मैं थोड़ा सा सुबह नहा ली थी, पूजा वगैरह भी कर लिया है, फिर उसके बाद जो है ना मैं फिर से नहाऊंगी। तो अभी मैं ये सफाई कर रही हूँ। और ये वाला जो फाउंटेन रखा हुआ था काफ़ी टाइम से, तो उसकी मोटर ख़राब हो गई थी, तो हस्बैंड से ठीक करवाया ये, फिर उन्होंने यहाँ पर रख दिया और मुझे बहुत अच्छा लगता है इसकी ना, यहीं पर कोने पर बैठो ना तो आवाज़ काफ़ी अच्छी आती है। आ, मुझे तो अच्छी लगती है पानी की आवाज़, मतलब ऐसे, और बहुत मन करता है कि मैं मतलब वहाँ जाऊँ, हिल स्टेशन, हिल स्टेशन जाने का बहुत मन करता है, बट अभी आरना की पढ़ाई है इसकी वजह से हम नहीं जा पा रहे हैं। गोलू देखो अभी तक सो रहा है और डेढ़ बज चुका है, तो मेरा सारा काम हो चुका है घर का, और आरना अभी पढ़ने के लिए बैठी है, तो इसका एग्ज़ाम है, हिंदी का है, तो हिंदी अभी की रिवीजन ही कर रही है। हिंदी इसको थोड़ी सी टफ लगती है, बट मैं इसको करवा ही रही हूँ, धीरे धीरे कर ही लेती है। तो सारा काम हो चुका है और अभी मैं बस नहाने के लिए जाऊंगी, नहा कर आऊँगी और उसके बाद जो है ना फिर मैं क्या बोलते हैं खाना खाऊंगी, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो बस अभी आरना को मैं नहाने के लिए जा ही रही थी, तो सोचा कि चलो आरना को ना मैं थोड़ा सा और दे देती हूँ ताकि ये इसमें बिज़ी रहे, नहीं तो उसको बस थोड़ा सा इसको लगता है कि हाँ मैं फ्री हूँ तो खेलने बैठ जाती है। बीच बीच में खेलती भी रहती है और मैं थोड़ा थोड़ा सा ना इसको रिवीजन भी करवाती रहती हूँ, ओरल भी करवाती रहती हूँ, और लिखित तो खैर रहता ही रहता है इसका, रिटर्न सॉरी, तो मतलब हिंदी का है ना, तो मैं आजकल आरना को यही मैं हिंदी ज़्यादा पढ़ा रही हूँ, तो लिखित वाला वर्ड आ गया है। खैर अच्छी बात है, हिंदी भी बहुत ज़रूरी है आनी बच्चों को। मैं थोड़ा थोड़ा जो है ना आरना को हिंदी के जो कुछ वर्ड जो है जैसे आ, वो सब समझाती रहती हूँ कि इसको हिंदी बोलते हैं, इसको संस्कृत बोलते हैं, और अभी हमारा ऐसे ही चल रहा है। तो अब इसको मैं बस होमवर्क दे के फिर मैं खाना खाती हूँ और फिर उसके बाद मैं थोड़ा सा गोलू को लेकर लेट गई थी, थोड़ा सा उसके साथ मस्ती वगैरह की। तो पूरा दिन मेरा पता है ऐसे ही निकल जाता है, मुझे खुद ही नहीं समझ में आता कि कब चला गया मेरा पूरा दिन। अच्छा, ये जो आना की प्लेट में जो मैंने राजमा चावल खाए थे, मतलब आना ने जो खाए थे वही वाले जो है ना वो राजमा मैंने उसी प्लेट में ले लिया था क्योंकि उसने बचा दिया था। अब हो चुका है शाम का टाइम, जो कि मेरे शाम के काम अभी स्टार्ट होने वाले हैं। और शाम के काम करने से पहले पहले मैं अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेती हूँ और उसके बाद जो है ना फिर मैं अपने शाम के काम निपटाती हूँ। तो जो भी मैं क्रीम जो लगाती हूँ तो मैं लगाती हूँ वैसलीन वाइटिंग वाली, अगर आपने देखा होगा तो चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो मुझे वही ही अच्छी लगती है, पता नहीं क्यों, मतलब स्टार्टिंग से ही शादी से पहले से ही मैं वही क्रीम लगाती आ रही हूँ, तो मुझे वो काफ़ी अच्छी लगती है वो, तो मैं वही यूज़ करती हूँ। अच्छा, अभी कपड़े सारे सूख चुके हैं तो अभी मैं इनको लेकर जाऊंगी और कपड़ों की तह तो अभी नहीं लगाऊंगी क्योंकि मुझे अभी काफ़ी सारे काम हैं। और अभी टाइम हो गया था, I think पाँच बज चुका था, तो चाय का पानी भी रख कर आ गई हूँ, चाय अपनी उबल रही है। और युवान को जो है ना उसके बाद मैं दूध दे दूँगी। आरना को मैंने दूध दे दिया है, तो आज तो वैसी छुट्टी है तो नहीं जाएगी वो स्कूल, सॉरी ट्यूशन। वैसे खैर एग्ज़ाम चल रहे हैं तो मैंने ही मना कर दिया था कि नहीं, क्योंकि भाई जो पढ़ाता है मतलब वो जो भाभी हैं वो ना बच्चों को स्कूल भी जाती है पढ़ाने के लिए। और फिर मैंने सोचा कि आना कह भी रही थी कि मम्मी मैं जाती हूँ, मैंने कहा नहीं, क्योंकि भैया एक एक मतलब एक को भी तो आ, कितनी थकान हो जाती है कि घर का काम फिर बाहर जाना, तो इस वजह से मैंने उसको भेजा नहीं। मैंने कहा कोई बात नहीं, आ, आप ट्यूशन वाली मैम को थोड़ा सा आराम करने दो, तो मैंने नहीं भेजा इसलिए। अच्छा, अभी मैं बनाऊंगी खाने की रात की तैयारी कर रही हूँ, तो चने की दाल और घी की सब्ज़ी मतलब यही बनाऊंगी मिक्स करके। तो वैसे बहुत लोगों को पसंद नहीं आती है ना, तो आज जो है ना आपके साथ मैं यही शेयर करूँगी कि काफ़ी अच्छी बनती है। तो मैंने इसमें चने की दाल जो है ना दो घंटे तक मैंने भिगो के रखा है और इसमें मैंने जो हल्दी है, नमक और नम ओ क्या कहते हैं मिर्च, ये सब डाल के थोड़ा सा मैंने पानी डाला है, क्योंकि जो लौकी जो है ना वो भी अपना पानी छोड़ती है, इसलिए तो जितना डूब गया उतना ही डाला है। तीन सीटी लगाऊंगी, उसके बाद जो है ना मेरी जो लौकी और जो चने की दाल है ना वो गल जाएगी। खैर जो दाल जो है ना वो तीन सीटी में तो लगती गलती है, बट जो लौकी है वो एक सीटी में ही बन जाती है, इस वजह से मुझे तीन सीटी लगानी पड़ रही है। युवान को देखो आज मैंने उसको इस पर बिठाया तो अब उसको आदत नहीं है इस पर बैठने की, तो उसको उतरने की ना मतलब वो करता है कि नहीं मुझे अभी यहाँ से हटा दो, तो मैं उसको यहाँ पर बैठाऊंगी क्योंकि अब फर्स्ट ना थोड़ा ठंडा सा लगता है। युवान को एक दो दिन से ना छींकें भी आ रही थी, तो मुझे लगा कि शायद इसकी वजह से होगा, इसलिए मैंने इसको आकर यहाँ बिछा दिया।
अच्छा, अभी मेरे सीटी लग रही है और आरना आज थोड़ी सी गुस्सा हो गई है क्योंकि मैंने उसको डांट दिया, पढ़ नहीं रही थी, कह रही थी आप मुझे हिंदी में मत पढ़ाओ, मुझे हिंदी अच्छी नहीं लग रही है। तो मैंने बोला कि नहीं, थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि हिंदी का एग्ज़ाम है और हिंदी भी आनी बहुत ज़रूरी है। सब ना सारी चीज़ें आनी बहुत ज़रूरी है। अभी तो तुम्हें हिंदी लग रही है, उसके बाद जब संस्कृत आएगी और भी सब्जेक्ट आएंगे तो उसमें तुम कैसे करोगी। तो उसको मैं समझाने भी गई थी। अच्छा, अभी बस मैं यहाँ का शाम के जो जो मैं गेट खोल के रखती हूँ ना सुबह, वो मैं इस टाइम बंद कर देती हूँ क्योंकि शाम का टाइम हो जाता है तो मच्छर आ जाते हैं अंदर, इसलिए। तो इन सब चीज़ों का ना देखिए कितना कितना ध्यान देना पड़ता है छोटी छोटी चीज़ों का। तो मेरी जो चने की दाल और जो लौकी है वो अच्छे से जो है ना गल चुके हैं, तो अभी मैं इनको बनाऊंगी सब्जी। तो इसमें मैं जो खड़े मसाले होते हैं ना वो मैं डाल रही हूँ, कड़ी कड़ी पत्ता कह रही, तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, काली इलायची और साबुत लाल मिर्च, जीरा। तो इनका मैंने छोंक लग मतलब कर दिया है, ये अच्छे से तड़क गए हैं। तो मैंने इसमें डाल दी है प्याज और हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने लंबी इसलिए डाली है, अगर जैसे हस्बैंड को नहीं पसंद है तो वो निकाल सकते हैं, इस वजह से मैंने लंबी डाली है। अगर आप इस तरीके से बनाओगे ना तो आपको ना जो घिया चने की सब्ज़ी है ना वो काफ़ी अच्छी बनेगी, अच्छी भी लगती है। अलग तरीके से बनाते रहो। तो मैं कभी-कभी अलग तरीके से बनाती हूँ, कभी ऐसे बना लेती हूँ तो ऐसे अच्छी लगती है। इसमें सारे बेसिक मसाला डाल दिए हैं और उसके बाद जो है ना मसाला मसाले ने जो है ना तेल छोड़ दिया है और उसके बाद जो मसाला काफ़ी अच्छे से पक चुका है तो फिर मैंने इसमें सब्ज़ी डाल दी है। घिया चने की जो उबाली थी वो मैंने डाल दी है और इसमें मैंने नमक पहले डाल दिया था ना, तो इसलिए जो है ना मैंने मसाले में नमक थोड़ा सा कम डाला है क्योंकि फिर मसाला नमक ज़्यादा हो जाता है इसलिए। तो उसको बस अच्छे से मैं थोड़ा सा उबाल आने पर मैं इसमें फिर जो मेरी सब्ज़ी है वो बन जाएगी। और अभी थोड़े से बर्तन जो है हाथ हाथ मतलब साथ ही साथ में ना जो है मैं बर्तन को भी मैं साफ़ करते जाती हूँ, क्योंकि बर्तनों का इतना ज़्यादा ढेर हो जाता है ना, बहुत ज़्यादा आलस आता है इसलिए। और पता नहीं क्यों मुझे बर्तन साफ़ करने में मुझे थोड़ा सा आलस आना स्टार्ट हो गया है, पहले नहीं आता था बट अब आने लग गया है। सब्ज़ी बन चुकी है और युवान को साथ में लेके काम कर रही हूँ क्योंकि ये परेशान कर रहा था इसलिए। तो चलिए आज का व्लॉग मैं यहीं पर ही एंड करती हूँ और जल्दी मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। मेरी सब्ज़ी बन चुकी है, सब कुछ हो चुका है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।